ये स्वेम कोड कहती है कि नियाय में विलम बन नियाय है लेकिन ये जो डार साहब के साथ अनियाय हुआ इसके लिए क्या उनको कोई हरजाना कोई भरपाई की जाएगी पुलिश डोजियर में दावा किया गया कि डार अच्छी तरह से सिक्षित होने के कारण सरकार के खिलाब लोगों को भरगाने के लिए सोसल मीडिया का इस्तेमाल कर सकते हैं किया नहीं सरकार का अलोचा खूने के नाते किसी व्यक्त को हिरासत में लेने कर कोई अधिकार आधा सकता अमबेट का नामा पर आपका स्वागत है मैं हूँ जेपी सिंग कस्मीर के एक पत्रगार के बारे में जम्मू कस्मीर हाई कोर्ट ने एक महत्वपूल्ण फैसला सुनाया है जम्मू कस्मीर हाई पोर्ट कोर्ट ने कस्मीरी पत्रगार की हिरासत को रद करते हुए कहा है कि सरकार के आलोचकों को हिरासत में लेने की प्रिवेंटीड डुटेंशन कानून का दुरुपयोग है यही नहीं कोर्ट ने ये भी कहा है कि भालत के सम्मान को तथा कथित बदनाम करना यूए पीए के तहत आतंगवादी कृत्ते नहीं है सरकार या लोचना कंडरे पर डंडित नहीं किया जा सकता ये बहुत महत्वपूर्ण फैस्दा है और हिरासत को जम्मू कस्मीर और लद्दाख हाई कोड ने कस्मेरी पत्रकार सज्जात अमदार की हिरासत को रद्द करते हुए कहा है कि केवाद सरकार के अलोचक होने के कालोर व्रतियों को हिरासत में लेने की आजिकारियों की प्रविर्टी निंदातमक है और इसे निवालक हिरासत कानून, मmm będziemy ipending retention कानून का दुरुपयोग की संग्या दी सज्जाद गूल के नाम से लिखने वाले डार को हिरासत में लेने वाले इधिकारियों के आरोप tracks सोलह जन्वरी दो हजार बाइस से जम्मो कस्मेर सार्जनिक सुरक्षा अजनियम के टाइट हिरासत में लिया गया था उनके ट्वीट और बयान कहा गया था कि इनके ट्वीट और बयान दुस्मानी को बढ़ावा देते हैं और राजे की विवस्था और सुरक्षा के रख रखाओं के लिए प्रती कूल है आरोपों के बिना किसी विश्च सुजारों के आइसपर्स तो सामान ने पाते हुए हाई कोड ने डार की तत्काल रिहाई का आदेश दिया है निया एलेंड ने फैसले में कहा है कि सरकारी सिस्टम की नीचियों या आयोगों चूक के अरावा के अलोशकों को हिरासत में लेने के प्राधिकारी की योग की प्रविर्टी जैसा कि वर्तमान हिरासत में दिये गए पेसेवर मीडिया विक्ति के मामले में है हमारी राय में प्रिवेंटिल लाका दुरूपयोग है अब प्रसंग वस्त इमर्जेंसी में यही हो रहा था इमर्जेंसी में दरोगा जी जिसको चाहते थे उसको जो है क्या करते हैं किसी ने पेर के नीचे खड़े होकर भासान दे रहे थे और प्रधान मंतरी ततकाली नेंद्रा गांधी की अलोशना नहीं है इसमें यह मीसा इसम नहीं लगाए जा सकता और प्रिवेंटीड रिटेंशन का यह जो है मिस्यूज है और यह अभी तक बेहुस्ता चली आ रही लेकिन अब आप सोचिए कि हां तो अभी अमर्जेंसी लागू नहीं है और फिर किसी को भी जो है यह कहा करके कि यह आप जो है मतलब क्या करते हैं बारस के खिलाफ युद् प्रेम के नाम पर किया जा रहा है चीफ चस्टिस इंग को ट्रेक्ष्वा सिंग और जस्टिस इमें रिपीट ने कहा कि हिरासत के आधार पर कहीं भी हो लेक नहीं किया गया कि हिरासत में लिए गेड़क्ति ने कोई जूठी कहानी अपलोड की थी या उनकी पे होले वाली गटनाओ यहां तक कि सुरक्षा बलों के संचालन सहीद की रिपोर्ट करना उनका पेसेवर व्यवसाइक करतव है था खंड़पीट में कहा कि हिरासत में ले रेक्ति के खिलाब कोई विशे सारोट नहीं कि उनकी गत्विजियों की राजिगी सुरक्षा के ल ब्लीस कारन से हिरासत में नहीं लिआ जा सकता कि वे सरकार का आलूचक है हिरासत में लेने बाले प्राधिकारी ने पाया कि anomaly के रसासित प्रदेश कि इस बात पर भरोसा करने का अधार नहीं हो सकता कि एक सच्ची और तेथिया का मेडिया रिपोर्ट लोगों को सरकार के कामकाच के खिलाब भड़का सकती है वह अभी बिना किसी विशेश उधारन के कि कैसे उनकों ट्रीट से कोई समस्या पैदा हुई साज़निक विवस्था तो दूर की बात सरकार के साथ समस्या है हिरासत के आधार में अभी उलेक किया गया कि एक पत्रकार के रूप में हिरासत में लिए गया विक्ती द्वारा समाचार अप्लोड करने से सरकारी मशीनरी के खिलाफ सतुरता और कट्रता पैदा हुई है हलाक इसका कोई विशेश उधार या एक्जामपिल नहीं दिया गया कोर्ट ने आगे कहा कि पोस्ट आवलिक लेक ऐसे हैं कि कि किस तारीक के हैं प्रक्रियात्मा कुलंगनों ने नुक्षेद बाइस पांच का उलंगन किया खंड़पीट ने कहा कि कोई प्रक्रियात्मा कुलंगन भी नहीं हुआ है कई प्रक्रियात्मा कुलंगन भी हुए है हिरासत में लिए गया वेक्तिकों सभी प्रासंगिक समास्तामकरी जैसे डोजिया, रेफाईयार, गवाहों के बियान और असंबन दस्तावे जिसमें उनके सोसल मीडिया एकाउंट पर कथित पोस्ट भी सामिल है परदान नहीं किये गए जो ना केवल हिरासत में लेने वाले प्रादिकारी के लिए बलकि उसकी नजरबंदी के खिलाब सरकार के उचित रिप्रेजेंटेशन करने के लिए भी प्रासंगिक हैं इसके अरावा बंदी के खिलाफ दर्ज की गई तीने फायार का पूरा रिकार्ड और हिरासत में लेने वाले प्राधिकारी द्वारा हिरासत में लिए गए प्रिवेंटन डिटेंशन के आदेश के संबंद में अपनी संतुस्ति प्राप्त करने के लिए जिस पर भरुसा किया गया वा बंदी को प्रस्तूत या बंदी को नहीं दिया गया इसके प्रणाम सरुप संविधान के नुक्षेद बाइस पांच के तहर संवैधानी करिकारों का उलंगन हुआ अदालत ने कहा कि संपूर्ण तस्ता वेजी देकार्ट उपलंद कराने के अभाव में हिरासत में लिए गया व्यक्ति को अपने हिरासत के खिलाफ प्रभावी और सार्थक प्रतिसित करने में सक्षम नहीं कहा जा सकता है जो उसका वैधानी को समवैधानी का दिकार है पुलिस दोजियर में दावा किया गया कि डाल अच्छी तरह से सिक्षित होने के कारण सरकार के खिलाफ लोगों को भरकाने के लिए सोसल मीडिया का इस्तेमाल कर सकते हैं किया नहीं कर सकते हैं मनें भविस्ट में जो है वो क्या कर सकते हैं उसकी आसंका में किरिफतार कर लिया एक पत्रगार होने के नादे उन्होंने जम्मू कस्मीर के कल्यान के बारे में रिपोर्टिंग करने के वजाए सतुदा को बढ़ावा गिया ऐसा आरूप लगा गया इफ आईयार में अभी मुडबेर अभियान के बारे में जोटी और फर्जी कहानी फैला रहे थे तीसरी फाइयार में आरूप लगा गया कि उन्होंने तेरा जन्मरी बाईस को स्रीनगर में सुरक्षा बनो द्वारा एक मुडबेर अवियान के बारे देसी विरोधी नारों को उजागर करते हुए सोचल मीडिया पर एक वीडियो अपलोड किया हाई कोड ने कहा कि हिरासत के आधार इस पर स्थ हैं और हिरासत में लेने वाले प्राधिकारी ने अपने वीवेक का इस्तेमाल नहीं किया यह भी नोट किया गया कि हिरासत में लेने वाले प्राधिकारी ने यह उलेक करना छोल कि डार को एक मामले में जमानत दी गई अब आप सोचे कि 2022 से वो व्यक्ति जेल में हो 23 में नौंबर में उसकी जमानत हो रही है उसको दिहा किया जा रहा है तो इतने दिन तक वो जो जेल में रहा जो उसके अधिकारों का हननन हुआ उसका क्या उसका कोई हिसाब है हाईकोर ने कहा ऐसे इसपस्ट आधारों पर आधारे हिरासत आदेश ठिकाव नहीं है क्योंकि हिरासत में लेने वारे प्राधिकारी ने आदेश पारित करने से पहले हिरासत में लिए गये व्यक्ति कि सोतंत्रता को कम करके उसकी हिरासत उसे हिरासत में रोकने का आदेश देने के लिए व्यक्ति पर संतुस्त्री प्राप्त करने के लिए अपना विवेक नहीं लगाया जो भारत के संविधान 21 के तहट गारिंटी क्रिक पोसित और मुलिवान अधिकार है हाई कोड ने हभी का कि संपूर्ण रिकाल दस्तावे जिस पर बंदी को इरासत में लेने का भरुसा किया गया उसे दिया नहीं गया उपलब्ध नहीं कराया गया हिरासत के इसपर साथार है प्रभाविय और सार्शक प्रतितु करने का कोई अधिकार नहीं है जम्मू कस्मीर सारजनिक सुरक्षा अधिनियम के वैधानिक प्रावधान के साथ साथ भारत के समविधान के अनुक्षेद 22-5 के तार प्रतान की गई समवैधानिक गारेंटी उलंगन के लिए ठिकाओ नहीं है इससे पहले हाई कोर्ट की एकल पीड ने दिसंबर 22 में हिरासत आदेश में हंस्तक्षेव करने से इंगार कर दिया था जिसके बाद उन्होंने खंड पीड में अपील की मतलब नियायर की प्रक्रिया में भी जो है समय लिए कि दिसंबर 22 से नौंबर 33 मने एक साल लग गया जस्टिस दिरेड जस्टिस डिनाइड यह स्वैम कोर्ट कहती है कि नियायर में विलम बन नियायर है लेकिन इस जो डार साहब के साथ अन्याय हुआ इसके लिए क्या उनको कोई हर जाना कोई भरपाई की जाएगी तो सवाल इस बात का है कि भाई वो कहते हैं ना जो खाजाना भाई जो पुलिस का है वो सही जो खाजाना भाई जो अधिकारी का है वो सही इसके आधार पर लोगतंत्र नहीं चल सकता